बच्चों, हम भोजन के बिना तो कई दिनों तक जीवित रह सकते हैं, लेकिन जल जो है वो हमारी अनिवार्य आवश्यकता है। जल के बिना हम बिल्कुल नहीं रह सकते। ये इस बात से ही पता है कि जल है तो जीवन है। और किसी दार्शनिक ने ये भी कहा है कि जो आने वाला अगर तीसरा विश्व युद्ध होता है तो उसका कारण जल ही होगा। और हम अपने आसपास भी देखते हैं कि विभिन्न राज्यों के बीच या देशों के बीच जल को लेकर भी आपसी झगड़े और तनाव की स्थिति जो है वो वर्तमान में बनी हुई है। कई नदी जल विवाद बने हुए हैं। हम महासागरीय जल को लेकर आपसी देशों के बीच में तनाव की स्थिति जो है वो उत्पन्न हो रही है। तो इसका मतलब ये है कि जल हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और हम आगामी समय में देखेंगे तो इसके संकट की स्थिति जो है वो उत्पन्न हो सकती है। कमी तो नहीं है। हमारी पृथ्वी में यदि हम देखें तो पूरा 71 परसेंट जो हिस्सा है वो जलीय हिस्सा है। और हमें ये भी पता है कि जब हम गोलार्धों में इसकी स्थिति देखें तो दक्षिणी गोलार्ध को हम जलीय गोलार्ध के नाम से भी जानते हैं या जलीय गोलार्ध के नाम से पुकारते हैं। इसका मतलब ये है कि पृथ्वी का 71 परसेंट हिस्सा जलीय भाग है और सिर्फ 29 परसेंट जो हिस्सा है या भाग है वो स्थलीय भाग है। तो जब इतनी अधिक मात्रा में हमारे पास जल उपलब्ध है तो फिर ये देशों या राष्ट्रों के बीच तनाव की स्थिति क्यों उत्पन्न हो रही है? क्योंकि जल की कमी तो है नहीं हमारे पास। तो उसकी वजह ये है कि जो 71 परसेंट हमारे पास जलीय हिस्सा है पृथ्वी में, उसमें सिर्फ तीन प्रतिशत जो जल है वही हमारे उपयोग के लायक है। वो क्यों? क्योंकि जो 97 परसेंट भाग है, यदि हम 71 परसेंट कुल जो जलीय हिस्सा है उसको 100 परसेंट मान लें तो उसका सिर्फ संतानवे प्रतिशत जो भाग है, पूरा संतानवे प्रतिशत जो भाग है वो अलवणीय है, मतलब वो हमारे उपयोग के लायक नहीं है। उसका सिर्फ तीन प्रतिशत हिस्सा है वो हमारे उपयोग के लायक है, या हम ये कहें कि वो अलवणीय जल है। तो जब उसका पूरा 97 परसेंट भाग अलवणीय है या खारा है तो हम उस जल का करेंगे क्या? वो हमारे किसी भी उपयोग के नहीं है। और सिर्फ तीन प्रतिशत जल जो है यदि हम इतने जल के इतने ही हिस्से को सहेज कर रखें, तभी ये हमारे भविष्य के लिए सुरक्षित रह पाएगी। और वर्तमान समय में हम देख रहे हैं कि हम अपने जल को हर तरीके से प्रदूषित कर रहे हैं, चाहे हम अपने घरेलू उपयोग के दौरान हो या औद्योगिकरण में हो, पर्यावरण प्रदूषण के माध्यम से, हर तरह से जल की जो स्थिति है वो खतरे में हम कह सकते हैं। और इसीलिए तो आ, हमेशा हमें ये संदेश आ, जो है वो दिया जा रहा है कि सेव वाटर, हमें अपने भविष्य के लिए, आने वाली पीढ़ी के लिए जल को जितना हिस्सा जो हमारे पास है इतने ही जल को हमें सुरक्षित रखकर चलना है। हालांकि जल जो है वो ख़त्म नहीं होने वाला है, समाप्त नहीं होगा, क्योंकि ये एक चक्रीय संसाधन है। बच्चों, आप शुरुआत की क्लास से ही या छोटी क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं कि जल एक चक्रीय संसाधन है। हमारे धरातल में जितना भी जल जो उपलब्ध है, जैसे महासागरीय जल हो गया, सागर का जल हो गया, नदियाँ हो गई, तालाब हो गए या भूमिगत जल की हम बात करें, तो ये सभी जलीय हिस्से जो हैं यहाँ से वाष्पीकरण के माध्यम से वाष्प बनकर जल जो है इन हिस्सों का जल ऊपर की तरफ जाता है वायुमंडल में, और वाष्पीकरण के द्वारा गया हुआ वायुमंडल में पहुंचा हुआ जो जल है वो ऊपर जाकर संघनन हो संघनित होता है और किसी भी पर्वतीय अवरोध के माध्यम से या बहुत अधिक संघनन होने के बाद ये जो है वो हमारे धरातल पर वापस जल की बूंदों के रूप में, जल की बूंदों के रूप में या वर्षा की बूंदों के रूप में प्राप्त होता है। तो ये चक्र जो है वो चलता रहता है और मतलब महासागरों का जल या धरातलीय जल, सतही जल की हम बात कर रहे हैं या भूमिगत जल की बात कर रहे हैं, तो ये सभी जल वाष्पीकरण के द्वारा इसका वायुमंडल में जाना और वहाँ संघनन होना और संघनन के बाद वर्षा की बूंदों के रूप में वापस फिर से धरातल पर आ जाना, ये एक चक्र चलता रहता है और इसे ही हम जलीय चक्र के नाम से जानते हैं। तो चूंकि ये चक्रीय संसाधन है, समाप्त तो नहीं होगा, वापस से हमको इसकी मात्रा जो है वो धरातल पर प्राप्त होती रहेगी। लेकिन क्वेश्चन मार्क ये है, प्रश्न यह है हमारे सामने कि जब ये प्राप्त होता रहेगा तो फिर किस बात की समस्या। अभी मैंने कहा कि प्राप्त तो होगा, लेकिन हमारे क्रियाकलापों के द्वारा हम अपने जल को इतना अधिक प्रदूषित कर दे रहे हैं कि जिस प्रकार हमारे महासागरों का जो 97 परसेंट हिस्सा जल का है, जो लवणीय जल है और हमारे किसी कार्य का नहीं है, उसी प्रकार यदि हम अपने जल को सहेज कर और साफ सुथरा उसके प्रबंधन और संरक्षण के द्वारा हम उसे सुरक्षित नहीं रखते हैं तो ये जल इतना प्रदूषित हो जाएगा कि ये हमारे किसी कार्य का नहीं होगा।
इसीलिए ये मैसेज दिया जा रहा है कि सेव वाटर या हमें इसे आगे आने वाली पीढ़ी के लिए सुरक्षित रखना है। अब जब हम जल संसाधन की बात कर रहे हैं तो ये जल संसाधन हमें अपने धरातल पर दो तरह से प्राप्त होता है या दो तरह से मिलता है। एक तो धरातली जल है, जो आप देख रहे हैं हमारी पृथ्वी पर जितने भी सागर हैं, महासागर हैं, नदियाँ हैं, तालाब हैं, ये सभी में जो जल उपस्थित होता है इसे हम सतही जल या धरातलीय जल के नाम से जानते हैं। और दूसरा है हमारा भौम जल या हम भूमिगत जल कहते हैं, और ये जल जो है ये हमें कुओं या नलकूप के माध्यम से प्राप्त होता है। ये जो भी जल के सोर्स हैं, स्रोत हैं जिनसे हमें जल उपलब्ध होता है, ये सभी हम किसमें उपयोग कर रहे हैं? हमने कहा कि जल हमारी जल है तो जीवन जीवन है, जल जो है वो हमारी अनिवार्य आवश्यकता है। तो हम अपने दैनिक जीवन की आवश्यकताओं में भी जल का उपयोग करते हैं। साथ ही भोजन, दूसरी जो अनिवार्य आवश्यकता हमारा भोजन है, तो ये भोजन भी हमें कृषि से प्राप्त होता है, कृषि से उत्पन्न जो फसलें हैं उनसे प्राप्त हो रही है। तो कृषि के लिए भी जल जो है वो अनिवार्य है। साथ ही साथ हम बात करें जो हमारे औद्योगिक कार्य हैं और अन्य कार्यों के लिए भी जल जो है वो एक अनिवार्य तत्व है। तो ये जल के उपयोग हो गए। अब हम देखते हैं कि ये जो धरातली और भूमिगत जल है, ये इसकी कितनी मात्रा जो है वो आपके अलग-अलग उपयोग में लाई जाती है। आज हम जल संसाधन के उपयोग, इसकी उपलब्धता, इसके संरक्षण और प्रबंधन के विषय में बात करेंगे। तो हम देखते हैं कि धरातलीय जल का जो है, अगर हम इसे 100% मान लेते हैं धरातलीय जल को, तो इसका कृषि में जो उपयोग है वो 89% हिस्सा कृषि में उपयोग किया जाता है। घरेलू उपयोग के लिए 9% हिस्सा जो है वो उपयोग किया जाता है और उद्योगों में 2% हिस्सा उपयोग किया जाता है। साथ ही जब हम भूमिगत जल की बात करते हैं तो इस भूमिगत जल का 92% हिस्सा कृषि कार्य में उपयोग किया जाता है, सिंचाई के लिए कुओं के माध्यम से, नलकूपों के माध्यम से। घरेलू उपयोग में 3% हिस्सा प्रयोग किया जाता है और उद्योगों में 5% हिस्सा जो है वो इसका उपयोग किया जाता है। हम सभी को पता है कि भारत जो है वो एक कृषि प्रधान देश है और इसका लगभग दो तिहाई हिस्सा जनसंख्या का वो कृषि में निर्भर है। तो कृषि के लिए हम ये कहें कि या सिंचाई के लिए जल की जो अनिवार्यता है वो हमारे लिए बहुत अधिक बढ़ जाती है, क्योंकि हमें मालूम है हमारे भारत में जो मानसूनी हवाएँ हैं, मानसून की कौन सी शाखा? दक्षिणी पश्चिमी शाखा से मानसूनी हवाओं से वर्षा होती है। और मानसून जो है वो अनियमित होता है, अनिश्चित होता है। मतलब हम देखते हैं कि एक ही समय में जब बारिश का मौसम होता है तो एक स्थान पर बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाती है और एक स्थान पर हम देखते हैं कि अकाल या सूखा पड़ गया, या किसी वर्ष हम देखेंगे कि बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो रही है और कभी सूखा पड़ जा रहा है, कभी ये जल्दी आ जाता है, कभी देर से आता है, कभी बहुत कम आता है इसकी मात्रा जो है बारिश की मात्रा। तो ये सब अनिश्चितताओं के कारण या अनियमितता के कारण हम पूरी तरह से मानसून पर या मानसूनी वर्षा पर डिपेंड नहीं रह सकते। इसके लिए हमें सिंचाई की जो है आवश्यकता बहुत अधिक पड़ती है। और साथ ही साथ हम देखते हैं कि धरातल में जो जल या हम सतही जल की जो बात कर रहे हैं, जो वर्षा से जो जल प्राप्त होता है वो पूरा सतही जल ऐसे ही व्यर्थ बह जाता है, क्योंकि आजकल हमने पूरी तरह से नगरीकरण की ओर जो हम बढ़ रहे हैं, इसके कारण हम क्या कर रहे हैं, पूरी सड़कों का डामरीकरण कर दे रहे हैं। तो वो जो जल है वो भूमिगत जल के रूप में अवशोषित नहीं हो पाता है और सड़कों में व्यर्थ ही बह जाता है। या हमने जो बात की कि जब बाढ़ की स्थिति उत्पन्न होती है तो हम पूरे अपने उत्तर भारत के जो हिमालयीन राज्य की तरफ देखें या वहाँ पर जो प्रवाहित होने वाली जो नदियाँ होती हैं उनमें जो बारिश का जल आता है वो इतना अधिक हो जाता है कि ओवरफ्लो हो गया और वो व्यर्थ ही बहता हुआ जाकर समुद्र में मिल जाता है। तो हम देख रहे हैं कि इनके संरक्षण की आवश्यकता है, है ना। तो ये सब कार्य के लिए हमें सिंचाई, कृषि या उद्योग और अपने घरेलू उपयोग के लिए भी हमें जल की आवश्यकता पड़ती है। अब हम ये देखते हैं हमारे भारत में या हमारे भारत की जो स्थलाकृति है उसमें अनेक विभिन्नताएँ हमें देखने को मिल रही हैं। जैसे हम उत्तर भारत के राज्य में देखें तो हिमालय के बाद हमारा आता है विशाल मैदान, और ये मैदान जो है वो जलोढ़ मिट्टी से बना है, मतलब प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ और हिमालय से निकलने वाली जो नदियाँ हैं उनके द्वारा लाए गए अवसादों के जमाव से ये बना हुआ है। तो यहाँ पर जो मिट्टियाँ मिलती हैं वो या हम चट्टानों की बात करेंगे, ये जो चट्टानें हैं वो प्रवेश्य हैं, मतलब यहाँ पर जो जल प्रवाहित होता है वो यहाँ पर इन मिट्टियों में मिलने वाले रंध्र या छिद्रों के माध्यम से भूमिगत जल के रूप में नीचे चला जाता है। लेकिन जब हम पठारी क्षेत्र की बात करें अपने प्रायद्वीपीय पठार की, तो यहाँ पर इस स्थलाकृति का निर्माण या इस धरातली सतह का जो निर्माण है कठोर चट्टानों से हुआ है, या ये बहुत प्राचीन चट्टानें यहाँ पर मिल रही हैं और ये प्रवेश गम्य नहीं है जल के लिए, या हम ये कहें कि यहाँ पर रंध्र जो है या छिद्र जो है इनमें बहुत कम मिलते हैं, जिसके कारण जो बारिश का जल है या जो भी सतही जल यहाँ पर मिल रहा है वो भूमिगत जल के रूप में नीचे नहीं जा पाता है। तो ये तो बनावट के अनुसार हमारे जो भारत में भूमिगत जल की उपलब्धता में हमने अंतर देखा। अब हम जब धरातली सतह की बात करेंगे या सतही जल में मुख्य रूप से जो नदियाँ सोर्स हैं जल संसाधन का, तो उसमें हम देखते हैं कि उत्तर भारत की जो नदियाँ हैं, चाहे हम सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र, यमुना, इन नदियों की जब बात करते हैं तो ये सदावाहिनी या वर्ष भर बहने वाली नदियाँ हैं, क्योंकि एक तो बारिश का जल इनमें आता है और दूसरा गर्मियों के मौसम में हम देखते हैं कि हिमालय में जो हिम क्षेत्र है यहाँ से बर्फ पिघलकर इन नदियों में मिल जाता है। तो ये सतत वाहिनी नदियाँ हैं, इनमें वर्ष भर जल की आपूर्ति होती रहती है। लेकिन जब हम दक्षिण भारत में चले जाएं तो दक्षिण भारत की नदियों की हम विशेषता देखेंगे कि ये नदियाँ मौसमी हैं। जब बारिश होती है, मानसून आता है, तो बारिश का जल इनमें आ जाता है या प्रवाहित होता है। उसके बाद फिर ये नदियाँ जो हैं इनमें जल की मात्रा बहुत कम हो जाती है। तो ये मौसमी नदियाँ हैं। तो हम देखते हैं कि जल संसाधन के रूप में भूमिगत जल की बात करें हम या फिर हम धरातली जल की बात करें, दोनों में ही हमें भारत में भिन्नता देखने को मिलती है। उपलब्धता जो है वो कहीं कम और कहीं अधिक रूप में मिलती है। अब हम भारत में देखते हैं कि वर्षा की मात्रा से या वर्षा से यहाँ पर जल की उपलब्धता लगभग 4000 घन किलोमीटर होती है। घन किलोमीटर मतलब आपका एक किलोमीटर लंबा, एक किलोमीटर चौड़ा और एक किलोमीटर ऊंचा। तो कुल 4000 घन किलोमीटर वर्षा से जल की मात्रा हमें उपलब्ध हो पाती है एक वर्ष में भारत में। लेकिन ये 4000 घन किलोमीटर भी हमें पूरी मात्रा में प्राप्त नहीं होती है। क्यों? क्योंकि इसका बहुत जो हिस्सा है या बहुत सारा जो भाग है वो वाष्पीकरण के द्वारा वापस वायुमंडल में चला जाता है या फिर भूमिगत जल के रूप में अंडरग्राउंड हो जाता है, नीचे की तरफ जो है सतह से नीचे चला जाता है। तो इसकी कितनी मात्रा प्राप्त होती है? 1869 घन किलोमीटर, या हम 4000 घन किलोमीटर की बात करें इसकी, तो इसके कुल का लगभग 60 प्रतिशत जो है 60% हिस्सा ही हमें प्राप्त हो पाता है। और इसमें भी पूरे जल का उपयोग नहीं हो पाता। इसका भी लगभग 1100, इसमें 1122 घन किलोमीटर जो जलीय हिस्सा है या जलीय भाग है उसका ही हम उपयोग कर पाते हैं। अब इस 1122 घन किलोमीटर में भी हम देखते हैं कि लगभग 690 घन किलोमीटर जो है वो धरातली जल के रूप में प्राप्त होता है और लगभग 432 किलोमीटर घन किलोमीटर जो जल है वो हमें भूमिगत जल के रूप में प्राप्त होता है। अब हम देखते हैं कि हमारे भूमिगत जल का जो आ, सबसे अधिक उपयोग कुएं और नलकूपों के माध्यम से हम करते हैं और इसमें भी हमें अब वर्तमान समय में समस्या जो है वो उत्पन्न हो रही है कि अपने आसपास हम देखेंगे कि जहाँ पर जब हम हैंडपम्प की खुदाई कर रहे हैं या कोई बोरवेल की खुदाई कर रहे हैं तो हम पहले देखते थे कि बहुत ही कम सतह के नीचे जल की उपलब्धता हमें मिल जाती थी। लेकिन ये प्रमाण है कि अब हम लगभग 300 से 400 फीट नीचे तक चले जाते हैं तो भी हमें जल उपलब्ध नहीं हो पाता। मतलब लगातार भूमिगत जल का जो स्तर है वो नीचे की तरफ जा रहा है। ये एक महत्वपूर्ण समस्या है। और भूमिगत जल नीचे जा रहा है तो लगभग हम 200-300 फीट नीचे की गहराई तक खुदाई कर रहे हैं तो छोटे पंप जो है उसमें वो कार्य नहीं करते, इसके लिए हम बड़े पंप लगा रहे हैं, तो दो नुकसान हो रहे हैं। एक तो हम जो आसपास का जो जगह है या छोटे जो नलकूप वहाँ पर लगाए गए हैं, पंप लगाए गए हैं, उनमें उस इतनी क्षमता नहीं रह जाती क्योंकि बड़े पंप जो हैं वो पानी को अपनी तरफ खींच लेते हैं तो वहाँ तक पानी ही नहीं पहुँच पाता। और साथ ही साथ बिजली या विद्युत की भी जो हम या ऊर्जा की बात करें तो इसकी भी बर्बादी होती है। अब हम ये देखें कि इसका सबसे अधिक उपयोग कहाँ पर होता है भूमिगत जल का, सिंचाई के माध्यम से। तो आपको ध्यान में होगा जो हरित क्रांति जब देश में आई थी तो उसका सबसे आ, मतलब हम ये कह सकते हैं कि उसको कहाँ पर एडॉप्ट किया गया था, जहाँ पर सिंचाई की उपलब्धता थी, क्योंकि मानसून पर तो हम डिपेंड नहीं रह सकते हैं। अभी हमने बात की कि वो अनियमित है, अनिश्चित है, कभी कम कभी ज़्यादा, तो इसलिए हरित क्रांति में जो हमने मैक्सिको से गेहूँ ले, हम गेहूँ लेकर आए या हम फिलीपींस से चावल की जो किस्म लेकर आए, इन सभी को हमें हरित क्रांति के माध्यम से अधिक पैदावार या अधिक उपज जो है वो हमें प्राप्त करनी थी। तो हमें आ, हम इन्हें उन्हीं स्थानों पर कर सकते थे जहाँ पर सिंचाई की पर्याप्त मात्रा में उपलब्धता थी। तो इसमें हम देखते हैं कि जो आपका पंजाब है, हरियाणा है, राजस्थान की हम बात करें तो या तमिलनाडु में हम देखें, यहाँ पर सबसे अधिक सिंचाई जो है वो आपके भूमिगत जल के द्वारा की जाती है। इनके अलावा हम देखें कि इसी कारण से यहाँ पंजाब, हरियाणा या पश्चिमी उत्तर प्रदेश की हम बात करें तो यहाँ का भूजल स्तर जो है वो एकदम नीचे की तरफ चला गया है। इसका एक नुकसान भी है कि हम बहुत अधिक मात्रा में सिंचाई के लिए इसका उपयोग कर रहे हैं भूमिगत जल का, तो एक समय के बाद ये लगातार जो है इसका स्तर नीचे की तरफ गिरता जा रहा है। और साथ ही साथ हम देखेंगे कि यहाँ की जो भूमि है उनमें लवणों की मात्रा बहुत अधिक सिंचाई करने से लवण जो है वो भूमिगत जल से ऊपर की तरफ, सतह की तरफ हमें नज़र आते हैं और इसका उपजाऊपन भी जो है वो बहुत ज़्यादा सिंचाई के कारण नष्ट हो जाता है। साथ ही साथ हम देखेंगे कि पश्चिम बंगाल या बिहार के कुछ भागों में भूमिगत जल में मतलब हम बहुत अधिक नीचे स्तर की तरफ जा रहे हैं तो यहाँ पर आर्सेनिक नामक जो विषैली धातु है या विषैला जो पदार्थ है उसकी मात्रा जो है वो बढ़ गई है। और साथ ही साथ हम राजस्थान की या महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पर बहुत अधिक भूमिगत जल निकालने के कारण यहाँ के जल में फ्लोराइड की मात्रा जो है वो बहुत अधिक बढ़ गई है, जिससे हड्डियों की समस्या जो है वो उत्पन्न होने लगी है। अब हम देखते हैं धरातलीय जल। धरातलीय जल या हम सतही जल की बात करें तो हमने देखा कि हम इसमें नदियों के माध्यम से, तालाबों के माध्यम से, तलैया मतलब छोटे तालाब या झीलें, ये सभी जो हैं वो सतही जल या धरातली जल के अंतर्गत आते हैं। नदियाँ जो है हमने देखा कि हमारे भारत में बहुत सी छोटी और बड़ी नदियाँ प्रवाहित होती हैं और ये हमारे सिंचाई का एक सर्वप्रमुख साधन है। जब हम बात करें नदियों की जो संज्ञा दी गई है हमारे भारत में, तो जिन नदियों की लंबाई लगभग एक दशमलव छः किलोमीटर है उन्हें हम नदियाँ कहते हैं। तो इस प्रकार से हमारे भारत में लगभग 10,360 कुल नदियाँ हमें देखने को मिलती हैं।
अब इन नदियों के माध्यम से या इन नदियों में नहरें निकालकर, बांध बनाकर, झीलों के माध्यम से हम सिंचाई के लिए अपने भारत में इस धरातलीय जल का उपयोग करते हैं। और इन नदियों में भी हम देखेंगे कि ये डिपेंड करता है इनके जल ग्रहण क्षेत्र पर, या हम ये कहें कि नदी बेसिन के आकार पर। तो नदी बेसिन का आकार में भी हम अगर हम देखें तो अपने सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र इन नदी बेसिन बेसिन पर चले जाएं तो यहाँ पर हमें बहुत अधिक जल की मात्रा उपलब्ध है, क्योंकि ये बहुत बड़ी-बड़ी नदियाँ हैं। हमें पता होना चाहिए कि हमारे विश्व में जो दो नदियाँ हैं हमारी, गंगा और ब्रह्मपुत्र, वो विश्व की सबसे लंबी जो दस नदियाँ हैं उनमें इनका नंबर आता है, गंगा और ब्रह्मपुत्र का। लेकिन पूरे भारत में यदि हम देखते हैं तो इसमें भी अलग-अलग नदी जो बेसिन है उनका आकार अलग-अलग है और इनकी जल ग्रहण क्षमता भी अलग-अलग है। जैसे हम उत्तर में चले जाएं तो हमने बात की सतलज, गंगा और ब्रह्मपुत्र की, और दक्षिण की तरफ हम आते हैं तो महानदी बेसिन है, कृष्णा नदी बेसिन है, कावेरी नदी बेसिन है, नर्मदा और ताप्ती की जो घाटी क्षेत्र है, भ्रंश घाटी क्षेत्र है, इन सभी में हम देखें तो हमने थोड़ी देर पहले ही अभी बात की थी कि जब हम उत्तर भारत में देखते हैं तो उत्तर भारत की जो नदियां हैं सदा प्रवाहिनी तो है ही, लेकिन इसमें वर्षा का जल भी जो है वो बहुत अधिक मात्रा में होता है और आ, मतलब बहुत अधिक जल जो है इसका उचित प्रबंधन नहीं होने के कारण आ, वेस्ट हो जाता है। हम ये कहें कि सीधे बहता हुआ ये जाकर आ, समुद्र में मिल जाता है, जो हमारे किसी काम का नहीं है। अब हमने नदी बेसिन की बात की थी तो आपको ये पता ही होना चाहिए कि नदी बेसिन का तात्पर्य क्या होता है। एक मुख्य नदी प्रवाहित हो रही है और उस मुख्य नदी में उसकी कई अन्य सहायक नदियां जो हैं वो आकर मिलती हैं, तो वो जितना क्षेत्र है वो उस नदी का बेसिन कहलाता है। या जैसे हम जिस भी नदी बेसिन की बात करें, महानदी बेसिन जब हम कह रहे हैं तो महानदी और उसकी अन्य जितनी भी सहायक नदियां हैं वो उसमें शामिल होंगी। गंगा नदी बेसिन की हम बात करें तो गंगा और उसकी जितनी भी सहायक नदियां हैं, छोटी बड़ी सहायक नदियां हैं, वो सभी उस क्षेत्र के अंतर्गत आएंगी। और जब हम जल ग्रहण क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियां जितने क्षेत्र का जल लेकर आती हैं उसे हम जल ग्रहण क्षेत्र कहते हैं।
अब ये डिपेंड करता है वर्षा पर। जैसे हमने बात की कि हम दक्षिण भारत में देखें तो इसमें जल ग्रहण क्षेत्र अधिक भी होगा, लेकिन वर्षा की मात्रा आ, कम है या वर्षा से इन्हें कम जल प्राप्त हो रहा है तो वहाँ पर हमें जल की उपलब्धता कम देखने को मिलेगी। लेकिन उत्तर भारत में ठीक इसके विपरीत स्थिति है कि जल की बहुत अधिक उपलब्धता है, लेकिन बहुत सा जल जो है वो इसमें वेस्ट हो जाता है, सीधे जाकर समुद्र में मिल जाता है, उचित प्रबंधन नहीं होने के कारण। तो हमने ये देखा कि नदियाँ जो हैं वो प्रमुख आपके सिंचाई के लिए उपयोग की जाती हैं, नहरें बनाकर बाँध के माध्यम से, साथ ही साथ झीलों के माध्यम से। अब हम देखते हैं, हमने बात की थी कि भारत जो है वो हमारा कृषि प्रधान देश है और यहाँ की लगभग दो तिहाई से भी अधिक जनसंख्या कृषि पर निर्भर है। तो जब स्वतंत्रता के बाद हम बात करते हैं तो पंचवर्षीय योजना जो है वो लागू की गई। इस बात पर आ, मतलब इस पर विशेष ध्यान देते हुए कि हमारा भारत कृषि प्रधान देश है, पूरी जनसंख्या जो है वो कृषि पर निर्भर है और कृषि में हमें उचित उत्पादन या अधिक मात्रा में उत्पादन होना बहुत आवश्यक है, तभी तो हम अपने जनसंख्या की जो खाद्यान्न आपूर्ति है या खाद्यान्न आवश्यकताओं की आपूर्ति कर पाएँगे। तो इसके लिए इसमें सिंचाई पर विशेष ध्यान दिया गया और पंचवर्षीय योजनाओं के माध्यम से जब पंचवर्षीय योजनाएँ हमारे देश में स्वतंत्रता के बाद लागू की गई तो उसमें अनेक अनेक जो हैं छोटे बड़े बहुउद्देशीय परियोजनाएँ जो हैं बनाई गई या लागू किए गए, जिसके माध्यम से सिंचाई जो है, सिंचाई के लिए उचित व्यवस्था हमारे देश में हो पाए। जिसमें हम सभी को पता है भाखड़ा नांगल बाँध या हम दामोदर घाटी परियोजना की बात करें या हीराकुंड की बात करें, ये सभी जो हैं ये अनेक बहुउद्देशीय परियोजनाएँ बनाई गई। ये आपके सामने इसकी एक सूची भी आपको दिख रही है। ये एक छोटे प्रश्न के लिए आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ हमने जो बात की थी कि यहाँ पर जो 4000 घन किलोमीटर वर्षा के माध्यम से जो भारत में जल की आपूर्ति होती है और इसका भी केवल 60 परसेंट वन एट सिक्स नाइन घन किलोमीटर जो है जल उपयोग के लायक हो पाता है और उसमें भी हम 1122 को ही 1122 घन किलोमीटर जल ही उपयोग कर पाते हैं। और इसमें हमने देखा था कि धरातली जल की मात्रा 690 घन किलोमीटर और भूमिगत जल की जो मात्रा है वो 432 घन किलोमीटर। तो ये जो आंकड़े हैं वो भी आपको छोटे प्रश्न के हिसाब से ध्यान में होने चाहिए। और साथ ही साथ हमने जल, चाहे हम धरातली जल की बात करें या हम भूमिगत जल की बात करें, इसके जो उपयोग हैं, चाहे हम कृषि, घरेलू या उद्योग में हम जितना प्रतिशत उपयोग किया जाता है इन जलों का, वो भी हमें याद होने चाहिए।